नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। बंद किस्मत का ताला खोलने का महाप्रयोग। आज हम आपके साथ जुड़े हैं। आपके ऊपर अगर किसी ने तंत्र मंत्र क्रिया किया है, अगर आपके भाग्य को किसी ने बांध दिया है, आप बीमारियों से परेशान हैं, आपको लगता है दवाइयाँ सूट नहीं करती, आपको लगता है कि जीवन में किसी ने टोने टोटके करवाए हैं या कैसा भी दोष हो, आज हम आपको तांत्रिक प्रयोग बताएंगे ताले चाबी का। लेकिन घबराइए मत, तांत्रिक का मतलब ये नहीं कि हम कुछ भी बोल देंगे, नहीं, पूरी तरह से सात्विक है, तांत्रिक होते हुए भी सात्विक है। और इस प्रयोग को आपको कब करना है, किसी भी शनिवार के दिन आप कर सकते हैं। शनिवार, रविवार, मंगलवार तीनों में से किसी दिन कर लें। वैसे शनिवार के दिन करें तो अच्छा है, अमावस्या तिथि को भी कर सकते हैं। तो चलिए आज हम आपको वो ताले का चाबी का महाप्रयोग जो आपके जीवन की मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा, चलिए समझते हैं। अगर आपके बुद्धि को किसी ने बांध दिया है, अगर आपके कारोबार को किसी ने बांध दिया, आपके स्वास्थ्य को बांध दिया, कई बार लोग क्या करते हैं, तंत्र मंत्र क्रिया करवाकर आपके स्वास्थ्य को, बुद्धि को, आपके कारोबार को, आपके घर के खुशियों को बांधकर नदी में फेंक देते हैं और फिर आप लाख प्रयास के बाद भी खुश नहीं रह सकते। ऐसे में एक महाप्रयोग करें। कैसी भी समस्या है, बीमार ही क्यों ना हो आप, एक छोटा सा काम करना है, आप कहीं भी नदी के पास जाएं या फिर किसी ऐसे जगह जहां पर आपको लोग टोके नहीं, देखे नहीं, और फिर एक ताला चाबी आपको लेकर जाना है। और ताला को यहाँ पर देखिए बंद करने वाला सिस्टम नहीं है, यहाँ पर हम आपको महाप्रयोग बता रहे हैं। ताला खुला हुआ होगा, ताला अलग रखिए और चाबी अलग। अब आप हाथ में चाबी को लें, ताला को आप वहीं पे पास में रख लें और 108 बार सामने स्क्रीन पर एक मंत्र आएगा, इसको आप पढ़िए। और मंत्र जो है वो सिद्ध मंत्र है, आपको बहुत संभल कर शांत दिमाग से पढ़ना है और बिल्कुल पॉजिटिव एनर्जी के साथ, ताकि आप जो पढ़ें वो आपको आपके लिए चार चांद में लगाए। वैसे तो इस मंत्र को 108 बार पढ़ना है, लेकिन हो सकता है आप 108 बार ना पढ़ पाएँ क्योंकि बड़ा मंत्र है, तो आप 5 बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो आप 5 बार आपको पढ़ना है, हाथ में चाबी लेकर, ताला वहीं पास में रखिए, खोल कर रखिएगा, ताला को बंद करके नहीं रखिएगा। अब चाबी हाथ में लेकर आप ये मंत्र बोलिए, सामने स्क्रीन पर मंत्र आएगा, आप उसको देखिएगा। मंत्र है ओम काला ताला काली लाई, ब्रह्मा शिव ने कुंजी लगाई, चार खटक के कुंजी मारे, रोग दोष सब तुरंत जारे, दुहाई बेमंती काली कट कट जिभुआ काली समाचार। ये मंत्र सामने स्क्रीन पे देखें, इस मंत्र को कम से कम 5 बार बोलिए। मन में बोल सकते हैं, जरूरी नहीं कि बोल के ही बोलना है, क्योंकि बोलने से कुछ गलती भी हो जाती है, लेकिन जब आप मन में बोलते हैं तो त्रुटि की गुंजाइश नहीं रहती। आप किसी कागज़ पर लिख कर ले जाइएगा या मोबाइल में भी देखकर आप बोल सकते हैं। इसके बाद आप चाबी हाथ में लेकर आप 5 बार कम से कम मंत्र बोलें, आपके लिए बहुत, आप चाहते हैं तो 108 बार भी बोल सकते हैं। अब इसको आप चाबी जो है ना, इसको एंटी क्लॉकवाइज यानी उल्टा अपने सर से उतार लें। कितने बार? एक बार या तीन बार उतार लें। अब फिर इस चाबी को ताले उठाइए, ताला को, और चाबी इसी चाबी से ताला को बंद कर दें। और ताले को आप मिट्टी में गड्ढा करके भी दबा सकते हैं या फिर आप फेंक दें। जो चाबी है उसको भी दबा देना है, उसको भी नहीं लाना आपको, लेकिन बंद कर देना है ताला को। और गड्ढा में दबा दें या फिर नदी में कहीं फेंक दें, दोनों ही चीज़ को। छोटा बड़ा ताला, स्टील का, पीतल का मायने नहीं रखता, आप कोई भी ताला ले लीजिए। और इसके बाद बिना पीछे मुड़े आपको घर आना है, याद रखिए, बिना पीछे मुड़े, उसको देखिएगा नहीं मुड़ के, चाहे कोई भी आवाज़ दे दे। और उसके रोग कैसे भी हो, तंत्र क्रिया सब इसके बाद कोई आपके ऊपर नहीं कर पाएगा। आप इसको अगर आपके इमरजेंसी हो तो किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन टोका टोकी ना हो, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब हम आपको एक और प्रयोग बताएंगे। देखिए, आपको इसके लिए भी शुक्रवार का दिन चुनना है। आप शुक्रवार को ताला खरीद कर ले आए मार्केट से, लेकिन ता, इस ताले को खोलना नहीं है, ठीक है। तो नया ताला जैसे दुकान में वैसे ले आई, दुकानदार भी खोल कर नहीं दिखाएगा। ताला चाबी, बंद ताला और चाबी, छोटा बड़ा मायने नहीं रखता, आप लेकर चले आए शुक्रवार को। रात में सोने के पहले अपने सिरहाने, यानी जहाँ पर आप सोते हैं तकिए के आसपास, टेबल पर या बेड के आसपास कहीं पर रख दें। अगले दिन यानी शनिवार के दिन इस ताला चाबी को आप उठाइए और ले जाकर चुपके से सुबह सुबह उठिएगा, कोई देखे नहीं, टोके नहीं, और पीपल के नीचे रख दें, बिना पीछे मुड़े घर आ जाए। अगर पीपल का पेड़ ना हो तो किसी भी मंदिर के सीढ़ी पे रख दे और बिना पीछे मुड़े घर चल, चले आए। जैसे ही कोई व्यक्ति इस ताले को चाबी के सहारे खोलेगा, ताला चाबी दोनों छोड़ना याद रखिए, वैसे ही आपके बंद किस्मत के ताले खुल जाएंगे, बंद ही किस्मत खुल जाएंगे और जीवन की मुश्किलें समाप्त हो जाएगी। जब भाग्य साथ ना दे, जब आपको लगे कि लाख प्रयास करने के बाद भी, मेहनत करने के बाद भी आपका भाग्य आपका साथ ही नहीं दे रहा। जीवन में कभी-कभी दुश्मन भी परेशान करते हैं और भाग्य भी परेशान करता है। जब दोनों ही मिलके पीछे पड़ जाएं आपके, तो आप समझ नहीं पाते आखिर क्या करें, कहाँ जाएं, कैसे बचें इन तमाम मुश्किलों से। क्योंकि कभी-कभी तो हालात ही कुछ ऐसे हो जाते हैं कि आप बस किंग कर्तव्य विमूढ़ हो जाते हैं। तो आज हम आपको दो प्रयोग बताएंगे, एक दुश्मनों के मुंह पे कैसे आप ताला बंद करें और दूसरा धन की मुश्किलों को कैसे दूर करें, यानी कि भाग्य भी और शत्रु मुक्ति भी, यानी सोने पे सुहागा वाला प्रयोग। तो चलिए आज हम आपको छोटा सा प्रयोग बताएंगे। दुश्मन कई तरह के होते हैं, बहुत सारे लोग आपके पैसे ले लेते हैं, देते नहीं हैं, बहुत सारे लोग बेवजह परेशान करते हैं, बहुत सारे लोग जमीन जायदाद के मामलों में परेशानी देते हैं, बहुत सारे लोग नौकरी व्यापार में भी परेशान करते हैं। तो चलिए आज हम, आप महिला हैं या पुरुष हैं, दोनों ही ये प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन कब करेंगे?
देखिए, जो आज हम दुश्मनों के मुक्ति के लिए, यानी कि दुश्मन शत्रु से मुक्ति के लिए जो प्रयोग करना है वो शनिवार के दिन करना है, लेकिन जो धन वाला प्रयोग है ये शुक्रवार के दिन ही आपको करना होगा और शनिवार के दिन इसका अंत होगा, यानी कि इस क्रियाकलाप का दो दिन है। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले दुश्मनों के मुंह पे कैसे ताला बंद करें। आप अपने घर में किसी भी बर्तन में पानी ले लें। बर्तन आपके घर में जो यूज करते हैं खाने पीने के लिए, उसी बर्तन में ले लें, थोड़ा सा बड़ा बर्तन ले लें। अब उसमें पानी ले लें एकदम अच्छे से, और एक चाहिए आपको ताला। अब ताला कौन, जो आपके घर में लगाया जाता है, आप लोग ताला यूज करते हैं ना, खोलना बंद करना करते हैं ताला दरवाजे वगैरह में। जो पुराना ताला है, बहुत समय से यूज हो रहा है, जिसका आपको लगता है कि अब इसको रिटायर कर देना ठीक है, वैसे तो रिटायर ताला कभी नहीं होता, लेकिन फिर भी, तो उसी ताले को आपको लेना है। अब इस जो बर्तन में आपने पानी रखा है, ताला को लेकर इस पानी के अंदर डालिए और शत्रु की मन में ये सोचिए कि आप दुश्मन के मुंह पे ताला बंद कर रहे हैं। एकदम दांत को पीसते हुए ताला में चाबी घुमा दें, बंद कर दें एकदम अंदर, पानी के अंदर, ठीक है। अब इस ताला को अब बाद में क्या करेंगे, पानी किसी पौधे में डाल दें और ताला कहीं छिपा कर रख दें, मिट्टी में गड्ढा करके ताला चाबी दबा दें। जितने दिन बंद रहेगा शत्रु शांत रहेंगे। अब धन की मुश्किलों से बचने के लिए एक छोटा सा प्रयोग आपको हम बताएंगे, और ये प्रयोग बिल्कुल शनिवार को दिन करना है। आपको चाहिए होगा शुक्रवार के दिन ही ये काम कर लीजिएगा। और आपको चाहिए होगा एक नया ताला चाबी। अभी हमने दुश्मनों के लिए पुराना ताला के बारे में बताया, लेकिन जो धन की प्राप्ति के लिए है उसमें नया ताला चाबी चाहिए। अब ताला चाबी बड़ा नहीं लेना, आप छोटा ही ले लीजिए, छोटा छोटा भी ताला चाबी आता है मार्केट में। तो उस ताले को एक खरीद कर ले आइए, और याद रखिए आपको खोल कर नहीं देखना है ताला कि वो सही है या नहीं, ना ही दुकानदार को टेस्ट करने के लिए बोलिए। जैसे है पड़ा हुआ ताला में बंद करके चाबी लगा होता है, बिल्कुल वैसे ही खरीद लीजिए, उसको कहीं जांच नहीं करना। अब इसको लाकर आप अपने बेडरूम में अपने सिराहने तकिए के पास या तकिए के नीचे रखकर सो जाइए। ये बंद ताला, ठीक है। अब इसको आप कब सोएंगे, शुक्रवार की रात में। आप महिला हैं, आप पुरुष हैं, कोई भी व्यक्ति ये कर सकता है, लेकिन ये प्रयोग आपको तीन शनिवार करना होगा। तीन, तीन ताले की आवश्यकता होगी, पर तीन शुक्रवार को आप एक ही दिन में तीन ताला ला सकते हैं। छोटा छोटा ताला ले आइए। एक बार फिर से रिपीट कर रहे हैं, आपको ज़रूरी नहीं है आप महंगे वाले ताले ले आए, नहीं, एक छोटा सा प्रयोग है ये। इसके बाद शनिवार की सुबह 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 उठिए, अर्ली मॉर्निंग तीन चार बजे उठिए आराम से, पाँच बजे। अब इस ताले को लेकर आप पीपल के पेड़ के नीचे रख दें और बिना पीछे मुड़े घर आ जाएं। जो भी व्यक्ति इस ताले को उठाएगा, चाबी लगाकर खोलेगा, ताला चाबी दोनों छोड़िएगा, वो आपके किस्मत के बंद दरवाजे को खोल देगा। करके देखें, हंड्रेड परसेंट ये काम करता है। तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।